नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। जी हाँ दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने एक अहम फैसला सुनाया है साथियों, और हमें लगता है कि यहाँ पर इस फैसले की जानकारी सभी को होना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि कच्चे कर्मचारियों को ये चीज़ें कभी ना कभी काम आ जाती हैं। देखिए दोस्तों, बता दें आप लोगों को कि क्या अहम फैसला ये निकल कर आया है। स्वीकृत पद पर नियुक्ति होने के बाद ही नियमित हो सकते हैं दैनिक वेतन भोगी। जी हाँ दोस्तों, एक कर्मचारी का दोस्तों ये मामला था जो डेली वेज पर काम करता था, उसने नियमित होने के लिए अर्जी लगाई थी और केस लड़ रहा था अपना हाई कोर्ट से और सुप्रीम कोर्ट तक वो पहुंचा था। तो दोस्तों यहां पर बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने दो पॉइंटों पर बहुत ही अहम बात यहां पर बोली है। एक तो दोस्तों ये है कि वो कर्मचारी किस अधिकारी के द्वारा लगाया गया था, यानी कि वो सक्षम अधिकारी के द्वारा लगाया गया था या नहीं लगाया गया था, यानी कि उस अधिकारी को अथॉरिटी थी नहीं थी। सबसे पहला पॉइंट तो ये है, किसी सक्षम अधिकारी के द्वारा वो लगाया गया था या नहीं। दूसरा पॉइंट जो निकलकर सामने आया दोस्तों वो था दोस्तों यहाँ पर कि वो कर्मचारी एक सैंक्शन पद पर यानी कि सैंक्शन पोस्ट पर काम कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है, यानी कि स्वीकृत पद पर, डिपार्टमेंट में वो स्वीकृत पद पर काम कर रहा है नहीं कर रहा है। अगर वो स्वीकृत पद पर काम नहीं कर रहा है तो दोस्तों वो नियमित करने का दावा नहीं कर सकता। कुल मिला के यहाँ पर ये बात है। आइए थोड़ा सा और विस्तार से आप लोगों को बता देते हैं क्या ये पूरा मामला था। देखिए यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि दैनिक वेतन भोगी को तब तक नियमित नहीं किया जा सकता जब तक सक्षम अधिकारी स्वीकृत पद के बदले नियुक्ति नहीं कर देता। जी हाँ दोस्तों, स्वीकृत पद होना चाहिए और सक्षम अधिकारी होना चाहिए। इस टिप्पणी के साथ शीर्ष अदालत ने मध्य प्रदेश हाई कोर्ट की खंडपीठ के 13 फरवरी 2020 के एक आदेश के खिलाफ विभूति शंकर पांडे की अपील को खारिज कर दिया। तो खारिज हो गई इसकी अपील, ये सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा था। तो देखिए यहाँ पर जस्टिस एस रविंद्र भट्ट और जस्टिस सुधांशु धूलिया की पीठ के समक्ष बताया गया कि राज्य सरकार के जल संसाधन विभाग में पर्यवेक्षक के रूप में पांडे की सेवाओं को नियमित करने के हाईकोर्ट की एकल पीठ के आदेश को खंडपीठ ने रद्द कर दिया था। अपीलकर्ता ने दावा किया था कि वह 1980 में राज्य जल संसाधन विभाग की एक परियोजना के तहत दैनिक दर के आधार पर पर्यवेक्षक के रूप में कार्यरत था। तो उन्होंने सुपरवाइजर या टाइम कीपर के पद पर नियमित की मांग यानी कि नियमितीकरण की मांग की थी, पक्का करने की मांग की थी। उक्त पद के लिए न्यूनतम योग्यता गणित के साथ मैट्रिक पास थी। कोर्ट ने नोट किया कि यह योग्यता अपीलकर्ता के पास नहीं थी। हालांकि 31 दिसंबर 2010 को एक सरकारी सर्कुलर में इस योग्यता में ढील दी गई थी, यानी कि योग्यता तो चलो कम से कम उसकी पूरी हो गई, ढील दे दी गई थी सरकार के द्वारा। अपीलकर्ता ने अपने नियमितीकरण की मांग की क्योंकि वह पद के लिए योग्य था और लंबे समय से दैनिक वेतन के आधार पर दोस्तों काम कर रहा था, जॉब अपनी कर रहा था। इसी के आधार पर उसने नियमित करने का दावा किया था, लेकिन उसका दावे को खारिज कर दिया गया। ठीक है, तो यहाँ पर एक बड़ा फैसला दोस्तों कहा जा सकता है, क्योंकि ये फैसले दूसरी जो अदालतें होती हैं, नीचे वाली अदालतें होती हैं, उनके फैसलों पर भी लागू होते हैं, उनको, उनके जो फैसले उनको भी प्रभावित करते हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के जो भी फैसले होते हैं वो अन्य अदालतों में जैसा कि हमने बताया नज़ीर के रूप में पेश किए जाते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने एक अहम फैसला सुनाया है साथियों, एक बड़ी खबर है। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें समय पर पाना, तो साथियों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.